हेलो एवरुमा को तो नो द हमसे हो आऊके तक सबस्क ऑक्रियां का देने विलस्टी यह वेipश का रिलेशन वेन ए विलस्टी और ग्रूब वेलस्टी को नेवरासटी इस अगर हमकिसी वेप कर से बात करTu आप सिंगल बेख लेते हैं इसे consider कर लेंगे दो वेब्स को किसी अधर डायरेक्षोट्स में जा रही होगी उनका मैक्समुम एम्पलिचूट के थुरू निकालते हैं आये एक तरह से एंपलिचूट के थुरू उनका वैलासिटी के तरह चरिए डिस्कस करते हैं, तो इस में हम क्या करते हैं कि सुपर पॉजिशन प्रिंश्पल को यूज करते हैं, Y equal to Y1 plus Y2, एगर हम डो ही वेव को कंसिडर करें किसी वेव पैकेट में, तो उनका सुपर पॉजिशन प्रिंश्पल होगा, वह Y equal to Y1 plus Y2 से निकल जाएगा resultant displacement तो हम सब्सक्राइब कर लेते हैं कि एक जो वेब है उसका displacement कुछ इस तरीके से है y1 equal to a sin omega 1 t minus k1 x यहाँ पर omega 1 है angular frequency angular frequency किसी एक waves का और यह है propagation constant propagation constant उसी तरीके से यह दूसरी waves का velocity angular frequency and propagation constant तो जब हम इसका superposition principle निकालेंगे तो कुछ इस तरह आएगा a sin omega plus a sin omega 2t minus k2 x and then हम use करेंगे यहाँ पर formula sin c plus sin d का यह होता है 2 sin c plus d by 2 into cos c minus d by 2 this formula को जब हम use करेंगे तो यहाँ आएगा 2a sin this one and into cos this one c minus d by 2 c minus d by 2 यहाँ पर यह क्या है यह c जैसा है और यह total term यहाँ पर d जैसा है तो finally हमें मिलता है इस cos को हम आगे लिख लेते हैं y equal to 2a cos omega 1 minus omega 2t minus k1 minus k2 upon x and sin this term this whole term is here so sin omega 1 plus omega 2 upon 2 minus k1 plus k2 यह सारी चीज़े यहाँ होंगी हमें group velocity में cable amplitude factor की velocity निकालनी है इसलिए हम इस matter को यहाँ से सिधे लिख लेंगे ज्यादा हमने लिखा नहीं तो इसकी जब हम velocity निकालेंगे तो simply जो group velocity है उसका expression होता है vg so omega 1 minus omega 2 k1 minus k2 equal delta omega upon delta k तो यह हो जाएगा vg equal to delta omega upon delta k equal to d omega upon dk ठीकर तो यह expression है हमारा group velocity का d omega upon dk और इसके पहले हमने phase velocity को discuss किया था तो वो आता है vp equal to omega upon k यह था single waves की velocity और यह है group of waves की velocity जिससे हम group velocity बोलते हैं d omega upon dk ठीकर तो अब हम discuss करते हैं कि दोनों के बीच में relation क्या है so relation between phase velocity and group velocity and group velocity भीजी तो इसके लिए हम क्या करेंगे हमने अभी expression निकाला है भीजी होता है हमारा d omega upon dk ठेक है और इसके बारे में हमने पढ़ लिया था यहां से हम अगर omega निकालेंगे तो क्या आएगा omega आएगा simply k of vp तो इसको हम लिख सकते है d by dk और यह हो जाएगा k into vp यहां से इस पर जब हम apply करेंगे तो यह हो जाएगा k dvp upon dk plus vp क्योंकि k के respect में हम करेंगे तो यह simply 1 हो जाएगा तो यह हो गया dvp upon dk plus vp अब चुकि k बराबर होता है 2 pi by lambda तो अगर हम यहां से dk निकालेंगे तो क्या आएगा तो यह तो एक relation हम कह सकते है है vp और इसका लेकिन हम k को थोड़ा change कर लेते है k होता है propagation constant 2 pi by lambda तो dk हो जाएगा minus 2 pi by lambda square d lambda तो इसे हम यहां पर सबसे शूट करते हैं तो हम मिलेगा vz equal to vp यहां पर minus आजाएगा k की value है 2 pi by lambda और यहां पर d of vp और अपन में minus यह minus तो यहां आएगा as और प्लस d lambda clear? dk की value simply minus के साथ लिखेंगे तो minus यहां पर आजाएगा यहां minus की ज़रूत नहीं है यहां से 2 pi 2 pi cancel और lambda यहां पर आएगा यहां पर आएगा vp minus lambda d vp upon d lambda so this is the relation so this gives the relation between vz and vp यह जो हमारा relation आएगा यह dispersive medium के लिए है यह los relation है वो किस के लिए है dispersive medium के लिए dispersive medium क्योंकि इस medium में जो phase velocity होती है वो डिपेंड करती है lambda के उपर गए पर यह एक तरह से जो phase velocity है हमा एमारा phase velocity वो डिपेंड करता है blah लेंडा के उपर डिस्पर्सिव मीडियम में तो उस केस में क्या होता है कि जो हीजी की वैलू होती है वह आलवेज लेस देन होती है वीपी से तरह सम कह सकते हैं कि डिस्पर्सिव मीडियम में जो ग्रूब वेलास्टी होती है वो हमेशा फेज वेलास्टी से कम होती है यानि जो सिंगल वेव के वेलास्टी है उससे ग्रूब के वेलास्टी हमेशा कम होती है लेकिन जो नॉन डिस्पर्सिव म में जोव senators होति हैं वो लेमडा पे डिपकेंड नहीं करती तो उस केस में क्या होता है कि जो डीबी पी पॉण डीलेमडा है यह हो जाता है in गयुश से नौन डिस्पर्सिव मीडियो में ग्रूब वेलास्टी और आपस में क्या relation होता है तो I hope कि इस वीडियो के बाद ये confusion दूर हो जाएगा So this is all about for this video. Thanks for watching this video. Thank you